असलाम नेकूम आज मैं आपको बताऊंगी कि कमीज की परफेक्ट फिटिंग किस तरह से की जाती है फिर फिटिंग वाली कमीज पर रौंड सलीव किस तरह से लगाया जाते हैं तो यह देखें आप जिस कमीज पर फिटिंग चाहरी है अच्छे से कमीज की फिटिंग कर ले कम करने के बाद आपने जो रौंड सलीव लगाया जाती है यह बाद में लगाया जाती है यह देखें मुकमल कमीज की सिलाई करने के बाद आपने सलीव को भी तयार कर लेना है जैसा कि यह देखें सलीव अलग से तयार है आप यह कमीज के साथ किस तरीके से अटैच होते हैं यह जो कमीज है ठीक है यह जो इस कमीज का गल्ला है देखें यह कमीज का गल्ला है यहीं से थोड़ा सा इसको यहां से उल्टा कर दें यह आर्मोल है ठीक है गल्ले से कार सकती है कमीज को उल्टा भी कर सकती है दोनु तरीकों से किया जा सकता है बस ये कि इसका होल जो है वो उल्टी सैट पे करना है तो ये देखें मैंने उल्टी सैट पे ये कर दिया है ठीक है इसी सलीव को ये जो सलीव आपने तयार किया है इसको आपने ऐसे सीधा करना है ठीक है इसको उल्टा नहीं करना इसी सीधे को एक में थोड़ा कैमरा पीछे करती हूँ तक कि आपको वाज़े दिखें हाँ जी अब देखें यही तयार शुदा सलीव जो है इसको इस आर्म होल के अंदर डालना है किस तरह डालना है देखें यह देखें इसको थोड़ा सा मोड रही हूँ मैं ठीक है यानि के कमीज की उल्टी सैड पे आपने यह जो आर्म होल है इसकी सीधी सैड आर्म होल की सीधी सैड जहां पर सलीव को बंद किया था इसकी बंद सैड यह देखें यह उपर है यह जो कंधार है यह उपर है जहां पर यह सलीव बंद किया था यह वो जगा है अब इसको इसी उल्टी कमीज के अंदर ठीक है यह देखें मैं अंदर डाल रही हूं इसको अंदर डाले यही जो जहां पर सलीव बंद किया था उसको और जहां से कमीज बंद किया था कमीज जहां से बंद किया था इन दोनों को आपने यहां से कमीज बंद की थी इस जोड को इस तरह से बराबर पकड़ लें अब क्या करना है इसी के अंदर ये जो आर्म होल का होल आ रहा है इसको ये देखें इसके अंदर निकाल लिया मैंने सलीव्स को इस आर्म होल के मैंने अंदर निकाला दोनों को इस तरह से आप नाप करकर देख सकते हैं कि क्या दोनों बराबर आ रहे हैं ठीक है जो कि ये आप काम पहले नाप जब फिटेंग करती है तब ये पहले आप नाप कर चुकी होती है कि क्या दोनु का जो आर्म होल रखना है सलीव का आर्म होल और कमीज का आर्म होल दोनु का आर्म होल बराबर रखना होता है फिर कमीज के अंदर कमीज की उल्टी सैड के के अंदर सलीव की सीधी सैड सलीव की सीधी सैड को आर्म होल के अंदर रखना होता है आर्म होल के अंदर रखते हुई आर्म होल के अंदर रखते हुए सलीव के जो कंधे का कट होता है ठीक है दर्म्यान का उस कट को ये जो कमीज का ये जो आ रहा है कंधे का ठीक है इस कंधे के जोड को और सलीफ के जो सलीफ का जो कट लगा हुआ होता है इन दो को बराबर आ जाना चाहिए ठीक है उसके बाद यहां से देखें जहां पर कमीज बंद की है और आर्मोल जहां बंद किया है इन दोनों यह जो जोड होते हैं इन दोनों को भी बराबर आ जाना चाहिए ठी देखे देखे यह बिल्कुल बराबर है अब आपने जो इसकी शलाई करनी है वह इस तरह से करनी है जो सलीव जहां बंद किये थे यह वो जगा है इस तरह कर लेना है मोड के और य जो कप्ड़ा है ये थोड़ा सा इस तरफ कर लेना है इस जोड़ को और इस जोड़ को बराबर रखते हुए हमने रॉंट सलाई लगानी है जब रॉंट सलाई लगा रही हो तो इस बात का ध्यान रखें कि ये जो दर्मियान का कट है ये दर्मियान के कट के उपर आए आप देखें यह सलाईमा किस तरह लगाती हूँ अब इसी को मशीन के अंदर रखें और ऐसे गोल सलाई लगाती जाएं यह देखें अंदर से मैंने यह सलाई लगाई है इसी आर्मोल के अंदर और यहां से देखें मैं इसलिए आपको बहुत अच्छे से बता रही हूँ कि कुछ लोग जब सीख रही होती है ना लड़कियां तो उनको पता नहीं चलता तो वाज़ करके मैं आपको बारबार दिखा रही हूँ कि किसी को मसला ना हो यह अंदर यह देखें ये जो अंदर फिटिंग की सलाई लगाई थी ये वो है और अब यहां पे देखें ये वो सलीव्ज है अच्छा इसी सलीव्ज को मैं अंदर से निकाल रही हूँ आपको समझा जाएगी ये देखें ये गोल सलाई लगाई है सलीव्ज अंदर डालके इसको रौंड सलीव्ज कहते हैं और अगर आप अच्छी फिटिंग चाहती है तो पहले कमीज की फिटिंग कर लिया करें फिटिंग करने के बाद कमीज को नाप के मताबिक चेक करें फिर उसके बाद जो है सलीव्ज लगाए बहुत अच्छी जो है इससे ठीक है मैं इसको खोल के दिखा रही हूं फिटिंग बहुत अच्छी निकलती है इसे यह चुट चुटी चीज़े है इन्हीं को जब आप अपनाती है तो आपकी परफेक्ट कमीज बन जाती है तो यह देखें यह मैं थोड़ा से आपको दिखान ठीक है और यह जगा देखें एक कपड़े के रूओ थोड़ा सा इस तरफ मोड दिया और दूसरे को इस तरफ यह अंदर आ जाता है अब इसको पलटती हूं मैं सिधा करके आपको दिखाती हूं कि सीध्य सیड़ किस तरह आएगी यह देखें वहीं से मैं सिधा कर रही हूं क्योंकि गल्ले से डाला था तो यहीं से ही सीधा कर रही हूं मैंने फुल जो है कमीज उल्टी नहीं की थी तोड़ा सा गल्ले की तरफ से उल्टा कर दिया था आप चाहें तो पूरी कमीज भी उल्टी कर सकते हैं यह देखें ठीक है इस तरह से यह डाले जाते हैं सेम इसी तरीके से आपने दूसरा सलीव भी लगा लेना है जो के मैंने पहले से लगा लिया था ठीक है यह देखें ठीक है दोनों सलीव स्थे आपने इस तरफ जोड़नी है यह जो तीन-चार चीजें मैंने आपको बताई हैं यह बहुत एहमयत रखती है तीन तर चीजें कैसे कहरी है क्योंकि घाए तो ये वीडियो बनाई है इस से पहले कुछ वीडियोज बनाई है सलीवस की टारिका कमीज की तरीका कुं सा 28409 किस तरीके से बगैर बिजली के आप बना सकती है और बैकसाइट की पर्टी परफेक्ट तरीके से आप किस तरीके से बनाएंगी चैहम चीज़ी हैं जो बहुत ज्यादा सलाई में एहमेत रखती हैं यह मैंने बताई हैं इन चीज़ों को नोट करें किसी भी अच्छे अदारे में अगर आप डिजैनिक सिखने के लिए जाएं मैंने इसनी हैं यह इदारों के अंदर सिखाई जाती हैं और मैं कई सालों से टीचिंग का रही हूं मुसलसल मेरा सिखाने का काम है तो कई मराहिल से मैं गुजर चुकी हूं मैंने खुद भी कई साल पहले सिखा और कई सालों से मैं सिखा रही हूं तो इसलिए जो मैं सीख जाती है तो आने वाले कल में आप बहुत अच्छे तरीके से दूसरी लड़कियों को भी सिखा सकती है तो वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा इंशाला नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं